नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में POCO F6 5G vs Infinix GT 20 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो F6 5G में 6.32 इंच जबकि GT 20 Pro 5G में 6.47 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो F6 5G में 2.93 इंच जबकि GT 20 Pro 5G में 2.97 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो F6 5G में 0.31 इंच जबकि GT 20 Pro 5G में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि F6 5G से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो F6 5G में 179 ग्राम्स जबकि GT 20 Pro 5G में 194 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि F6 5G से ज़्यादा है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो F6 5G में 6.67 इंचेस जबकि GT 20 Pro 5G में 6.78 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन F6 5G में 1220x 2712px FHD+ और GT 20 Pro 5G में 1080x 2436px FHD+ मिलता है। Screen to body ratio F6 5G में 89.95% जबकि GT 20 Pro 5G में 88.24% मिलता है। बात करें PPI density की तो F6 5G में 446 पिक्सेल प्रति इंच जबकि GT 20 Pro 5G में 393 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो F6 5G में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलता है। और GT 20 Pro 5G की बात करें तो इसमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, डेप्थ कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है।
बात करें वीडियो कैमरा की तो F6 5G में 20 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और GT 20 Pro 5G की बात करें तो उसमें 11 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो F6 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 6 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और GT 20 Pro 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो F6 5G में Adreno 735 जबकि GT 20 Pro 5G में Mali G610 MC6 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो F6 5G में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 और GT 20 Pro 5G में MediaTek Dimensity 8200 Ultimate मिलता है। बात करें रैम की तो F6 5G में 12 GB की रैम मिलती है, जबकि GT 20 Pro 5G में 2 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 8 GB 12 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही 256 GB storage मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो F6 5G में 2 कलर्स जबकि GT 20 Pro 5G में 3 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो F6 5G में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 31,999 रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें GT 20 Pro 5G की तो उसमें 2 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 28,890 रुपीस, 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 26,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो POCO F6 5G में 8 फ़ायदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें Infinix GT 20 Pro 5G की तो उसमें 8 फ़ायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में GT 20 Pro 5G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में F6 5G आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y200e 5G है, दूसरा Oppo F25 Pro 5G है, तीसरा Tecno Camon 30 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Nothing Phone 2a 5G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।